नमस्कार, मैं रोहित कुमार, आप News4Nation देख रहे हैं। bihar के बाहर से बड़ी संख्या में लोग bihar पहुंच रहे हैं और ऐसे में उन्हें रखा जा रहा है क्वारंटाइन सेंटर में, जहां पर उन्हें 21 दिनों की अवधि तक रहना होगा। इन तमाम चीज़ों के बीच में कभी कटिहार से तस्वीरें सामने आती हैं जहां लोग क्वारंटाइन सेंटर से भाग जाते हैं, तो दूसरी तरफ खाने पीने की चीज़ों को लेकर के नवादा में हंगामे की तस्वीरें भी News4Nation ने आपको दिखाई। इन तमाम चीज़ों के बीच में अब नया मामला है क्वारंटाइन सेंटर में सांप मिलने का, और इसको लेकर के Upendra Kushwaha ने नीतीश सरकार को घेरने के साथ साथ वो पूरा वीडियो जो है वो शेयर किया है। मेरे पीछे स्क्रीन पे देख रहे हैं ये पूरा क्वारंटाइन सेंटर है जो कि बेलहर, जो कि बांका जिले में है, वहाँ के जिलेबिया मोड़ के पास है क्वारंटाइन सेंटर की स्थिति है, जहां पर एक तरफ Upendra Kushwaha लिख रहे हैं कि एक तरफ भुखमरी है, बेरोजगारी है, प्रकृति का प्रकोप है, ऊपर से नीतीश कुमार सरकार की कुंभकर्णी नींद और अनदेखी के कारण जहरीले सांपों का भय है। दरअसल इस तस्वीर में दिख रहा है कि क्वारंटाइन सेंटर है और देखिए इस तरीके से ताला बंद है और यहाँ पर अंदर में लोग हैं, यानी कि वो लोग जो कि अब क्वारंटाइन सेंटर में रहना है जिनको इक्कीस दिन के लिए, और वो लोग अब इस सांप को देखने के बाद खुद हलच हरकत में आए और सांप को लगातार जो है वो पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं। काफ़ी बड़ा सांप है जो ये नज़र आया है। इसके पहले भी हमने देखा गोपालगंज में और सिवान में जहां पर ये सांप मिलने वाली तस्वीरें सामने आई थीं। तो इस तरीके से देखिए ये एक बड़ा सांप है जो कि क्वारंटाइन सेंटर में मिला, जिसके बाद वहां पे हड़कंप मच गया और इसको लेकर के अब Upendra Kushwaha ने जो है बदहाल bihar नीतीश कुमार इस तरीके के हैशटैग के साथ में जो है वो हमला बोला है। लगातार आपको बताएं कि एक के बाद एक इस तरह के मामले जो हैं वो सामने आ रहे हैं। bihar में जो क्वारंटाइन सेंटर्स हैं उसकी स्थिति जो है वो लगातार चिंताजनक बनी हुई है। कहीं पर सांप मिलता है तो कहीं खाने पीने की चीज़ों की भारी किल्लत है, कहीं पर स्थिति इतनी ख़राब है कि वहाँ पर लोगों के पीने तक का पानी का इंतजाम नहीं है, तो कहीं पर लोगों को खाने के लिए बिल्कुल जानवरों की तरह दिया जा रहा है। तमाम तस्वीरें News4Nation लगातार दिखा रहा है। हर वो खबर जो ज़रूरी है क्वारंटाइन सेंटर या फिर आपके स्वास्थ्य को लेकर के कोरोना संक्रमण के बीच में हम वो पहुंचाते रहेंगे। फिलहाल इतना ही, देखते रहिए News4Nation। नमस्कार।